NewsClick में आपका स्वागत है। हमारे साथ आज interview के लिए अतुल भारद्वाज हैं, भूतपूर्व नौसेना के कमांडर और रक्षा और विदेश मामलों के विशेषज्ञ। वेलकम अतुल। ये बताइए कि क्या वजह है कि आज जब हम यूरेशिया की बात हो रही है कि जो पूरा कॉन्टिनेंट है यूरेशिया का अब बेल्ट और रोड इनिशिएटिव के ज़रिए एकबद्ध हो रहा है, उस दौर में हम बात कर रहे हैं इंडो पैसिफिक की। आपको इस, इस ये जो इंडो पैसिफिक की जो परिकल्पना है वो यूरेशिया के के मुकाबले कहाँ तक परिपक्व लगती है?
You know अगर हम इंडो पैसिफिक की बात करें तो इंडो पैसिफिक वो एरिया है जहाँ पर काफ़ी हद तक इंटरनेशनल व्यापार चलता है। यूरेशिया जो है वहाँ पर एक नए रूट्स अभी बन रहे हैं। रूट्स एग्जिस्ट करते हैं बट उन रूट्स पे चलने वाला इंफ्रास्ट्रक्चर अभी चीन और रशिया मिलके उसको कुछ हद तक बना रहे हैं। चीन ने उसमें आठ ट्रिलियन डॉलर इन्वेस्ट करने की बात करता है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में, और वो इसलिए कर रहा है कि वो ताकि जो आज की डेट में जो पूरा का पूरा इंटरनेशनल ट्रेड है, पूरा व्यापार है जो जहाज़ों से जाता है, पानी के जहाज़ों से जाता है, वो उसका कुछ परसेंटेज लैंड पर ट्रैवल करे। अगर उसका कुछ भाग आज की डेट में ओशन के ऊपर 90 प्रतिशत ट्रेड चलता है, अगर उसका कुछ प्रतिशत यूरेशियन लैंड लाइन्स पे चलने लगे तो ये जो वर्ल्ड ऑर्डर है जो कि एंग्लो अमेरिकन्स ने कंट्रोल किया है, क्योंकि वो पूरे के पूरे व्यापार को कंट्रोल करते हैं, पूरे ओशन को कंट्रोल करते हैं, तो उस ऑर्डर में एक खलबली मचती है। उस खलबली को रोकने के लिए, अपने हेजमनी को, अपने ऑर्डर को प्रिजर्व करने के लिए अमेरिका ये कोशिश कर रहा है कि फोकस जो दुनिया जो दुनिया का फोकस है वो ओशंस पे रहे, वो सीज पे रहे, समुद्र पे रहे।
लेकिन हिंदुस्तान हिंदुस्तान की हुकूमत इस पर क्यों रजामंद या क्यों इस बात से खुश है कि आज इंडो पैसिफिक की बात हो रही है? आ, मानो इससे इन हिंदुस्तान का हिंदुस्तान एक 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 रीजनल पावर के रूप में एक्सेप्ट किया जा रहा है। ये कहाँ तक सही है?
बहुत सारे स्कॉलर्स ने ये लिखा है कि india इज़ वेस्टर्नाइज्ड. हम एक अपने आप को एक वेस्टर्न पावर के मोल्ड में देखते हैं। हम इंडिपेंडेंस के बाद भी स्ट्रेटेजिकली हम ये नहीं सोच पाए कि ये वेस्टर्न ऑर्डर को सर्व करना क्या हमारा हमारा रोल केवल यही है। हमने अपने इंटरनली तो वेस्टर्न ऑर्डर को हिला दिया अपनी फ्रीडम स्ट्रगल से, बट एक्सटर्नली उस वेस्टर्न ऑर्डर को हमने कभी भी चैलेंज नहीं किया। और आज भी अगर देखते हो आप, हमारी जो थिंकिंग जैसे शेप हुई है वो इस तरीके से शेप हुई है कि हम इमेजिन नहीं कर सकते कि ये वेस्टर्न ऑर्डर ढह जाएगा। अगर हम उसको, उसके ढहने की बात सोचते हैं तो हमें लगता है कि शायद अगर ये ढह गया American order, post war American order, तो शायद उसमें हम भी कहीं गुम ना हो जाएं।
लेकिन एक बात बार बार रक्षा के जो विशेषज्ञ हैं हिंदुस्तान में जो लिखते रहे हैं और सरकार की तरफ से भी बात आती है कि हम चाहें ना चाहें चीन हमारा एक, चीन के साथ मैत्री एक हद के बाहर बात संभव नहीं है, लिहाजा हमें उस उसको ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी करनी पड़ेगी। इसमें कहाँ तक सच्चाई है?
देखो, हर देश अपने आप को तैयार रखता है, बिकॉज आप दूसरे के, दूसरे देश को कंट्रोल करने की क्षमता नहीं रखते। हमारे पास इतनी क्षमता नहीं है कि हम चीन का बिहेवियर कंट्रोल कर सकें, तो उसके चलते हुए हमको अपनी तैयारी पूरी रखनी होगी। बट क्या उसका मतलब ये है कि हमको चीन के साथ लगातार एक टेंशन का माहौल पैदा, टेंशन के माहौल में जीना होगा? क्या हमको वही पॉलिसी अपनानी पड़ेगी कि चीन और हमारे बीच में जो एक डिफरेंस है वो बहुत बड़ा गैप है हम दोनों के बीच में, economically, in terms of power, एक गैप पैदा हो गया है चीन और भारत के बीच में पिछले 10-15 सालों में। अब इस गैप को मैनेज करने के लिए क्या आपको टेंशन में रहना ज़रूरी है? क्या आपको वैसे ही बिहेव करना पड़ेगा जैसे कि pakistan ने india के साथ बिहेव किया पिछले सत्तर सालों में? pakistan और india में भी एक ऐसा ही गैप था, पावर गैप था, एक एसिमेट्री, असमानता रही है।
असमानता रही है।
अब pakistan ने उस असमानता को मैनेज करने के लिए एक टेंशन का माहौल पैदा किया, india के साथ एक एनिमोसिटी का माहौल पैदा किया, एक दुश्मनी का दौर शुरू किया, उसमें नुकसान pakistan का हुआ। क्या हम वही पाकिस्तानी स्ट्रैटेजी अपनाना चाहते हैं चीन के प्रति? अगर हम अपनाते हैं, चीन तो थोड़ा बहुत परेशान रहेगा जैसे pakistan ने भारत को परेशान रखा, बट मुद्दा यह है उसमें हमारा कितना नुकसान होता है और क्या हम उसको सस्टेन करने के लिए हम आगे बढ़ पाएँगे कि नहीं, अगर हम वही उसी गेम में लगे रहे।
नहीं तो फिर क्या वजह है कि हिंदुस्तान, और मैं बार बार जो लोग लिखते हैं रक्षा या विदेशी मामलों पर, बार बार इस बात पर जोर देते हैं कि हिंदुस्तान को america के साथ संबंध सुधारने होंगे, खास करके उस दौर में जहां रशिया और china एक दूसरे के करीब आ रहे हैं और उनके बीच में रक्षा संबंधी मामलों में भी एक ऐसी निकट पहुंच चुके हैं जहां जिसको कि नज़र में रखते हुए उनका मानना है, रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि हिंदुस्तान को america के साथ अपने संबंध बेहतर करने होंगे।
तो america के साथ संबंध हमको सबके साथ बेहतर करने हैं, बट सवाल ये उठता है कि किस हद तक बेहतर करने हैं, क्योंकि america एक नॉर्मल पावर नहीं है, america एक एम्पायर है। america का जो डिफेंस बजट है वो अगले दस बड़े देशों से कहीं मिल के कहीं ज़्यादा है। तो एक america एक नॉर्मल पावर के रूप में आप यह नहीं कह सकते कि america से मेरे रिलेशनशिप हैं वैसे ही हैं जैसे मेरे रिलेशन india के जापान के साथ रिलेशनशिप है। उस वो पूरा का पूरा माहौल बदल जाता है। तो अगर आप, और वो क्या चाहता है यूएस आपसे, आपको वो टेक्नोलॉजी थोड़ी सी दे देगा, वो भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी नहीं देगा, बट उसके एवज में वो आपसे लेगा क्या, सवाल वहाँ पर उठता है। और आज के दौर में अगर डिफेंस के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे आप, तो एक तरह का ग्लोबलाइजेशन ऑफ मिलिट्री हेडक्वार्टर्स हो रहा है जो america कर रहा है, और वो ग्लोबलाइजेशन ऑफ मिलिट्री हो रही है इंटरनेट टेक्नोलॉजी के थ्रू।
आज वो आपको जो भी असला देते हैं, जो भी वेपन सिस्टम्स देंगे, वो वेपन सिस्टम्स आप उनके नेटवर्क में प्लग कर सकते हैं। अगर आप रशिया से कुछ वेपन सिस्टम लेंगे तो वो आपको यूएस के नेटवर्क में प्लग इन करने में बहुत तकलीफ़ होगी, आपको और पैसा खर्चा करना पड़ेगा उसको पॉसिबल बनाने के लिए कि आप नेटवर्क कर सकें उसके साथ। और ये अमेरिका की रिक्वायरमेंट है कि अगर आप हमारे साथ हैं तो आपको हमारे नेटवर्क में खेलने के लिए हम अलाउ तभी करेंगे जब आपके पास हम ऐसे सिस्टम होंगे जो कि हमारे साथ जुड़ पाएँ।
और वो सिस्टम वो तभी मिलेंगे जब हम उन संधियों पर हस्ताक्षर करेंगे जो संधियाँ अभी तक भारत करने से कतराती रही है। इसको नज़र में रखते हुए, इस हकीकत को नज़र में रखते हुए कि अमेरिका जो भी देगा उसके साथ उसके कुछ शर्त भी हैं जो कि आपको मानने पड़ेंगे, जो हमारे हित के साथ, हमारे हिंदुस्तान के हित के हिसाब से अगर देखा जाए तो ऐसा कुछ नहीं है जो कहता है कि ये हमारे लिए लाभदायक ही होगा। क्योंकि अगर तनाव बढ़ने की स्थिति होगी, खास करके चीन के साथ, जो कि एक पड़ोसी देश है जिसके साथ हमारे 4000 किलोमीटर से भी लंबा सीमा है, हम शेयर करते हैं और उस सीमा को लेकर भी मतभेद है, उसमें तनाव और बढ़ने की गुंजाइश बढ़ जाती है। इसको नज़र में रखते हुए फिर क्या ये सही है जो कुछ लोग मानते हैं कि हमारे, हमको अमेरिका, चीन के साथ अपने रिश्ते बनाने चाहिए इसलिए जिससे कि वो तनाव हद से बाहर न जाए, लेकिन दूसरी तरफ हमें नज़दीक आना पड़ेगा अमेरिका से, जिस जो कि हम, हम जिसका कि हम इस्तेमाल कर सकते हैं चीन के खिलाफ अपनी मैन्यूवरिंग में। ये कहाँ तक सही है?
देखिए, जहाँ तक चीन के साथ हमारा सवाल है वो एक बॉर्डर इशू का सवाल है। वो बॉर्डर इशू को मैं इतना बड़ा मतलब नहीं, अगर जापान अमेरिका के साथ कर सकता है काम, बावजूद इसके कि अमेरिका ने उसके ऊपर एक न्यूक्लियर बम गिराया था, उसको कॉलोनाइज़ किया था, इसके बावजूद अगर आप जापान और अमेरिका के अच्छे रिश्ते हो सकते हैं तो मेरे को नहीं लगता कि एक छोटी सी जो वॉर हुई थी हमारी 62 वॉर, उसको हम मुद्दा बना के या एक बॉर्डर को मुद्दा बना के जो अभी तक पीसफुल रहा है, काफ़ी टोटली ऑलमोस्ट पीसफुल रहा है, उसको एक मुद्दा बना के हम चीन के साथ अपने रिलेशनशिप ख़राब करें। हम इतने सालों से ये लॉजिक देते आए हैं कि अगर पाकिस्तान और भारत के बीच में ट्रेड होता, अच्छा व्यापार होता, तो शायद हमारे ये तनाव इतना नहीं बढ़ता पाकिस्तान। आज चीन ये कह रहा है हमसे कि मेरे साथ आप व्यापार कीजिए, वो देश का आज सबसे बड़ा व्यापारी मुल्क बन गया है। अगर आप उसको इग्नोर करते हैं और अगर आप तनाव की स्थिति अमेरिका के साथ जाना मीन अमेरिका चीन की टक्कर अमेरिका से है। आप जब हाथ मिलाते हैं ओपनली अमेरिका के साथ तो उसका चीन को ये सिग्नल दे रहे हैं कि हमसे तुमसे डर है हमको और हम तुम्हारे एनिमी के साथ हैं। अगर आप चीन के दुश्मन के साथ, जो आज दुश्मन नहीं है चीन का, कल हो सकता है, बट एक कॉम्पिटिटर है, एक मेजर कॉम्पिटिटर भारत नहीं है चीन का, मेजर कॉम्पिटिटर यूनाइटेड स्टेट्स है। तो आप क्या सिग्नल देना चाहते हैं? आप जब हम चीन और भारत के बीच रिश्तों की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहला मुद्दा जो हमको सवाल हमें उठाने चाहिए वो ये है कि क्या हम अच्छे रिश्ते चाहते हैं? हमारी शुरुआत ही ऐसे होती है कि हम किस तरीके से ये रिश्ता खराब खराब हो, किस तरीके से इस रिश्ते में तनाव तन, हम तनाव की बात करते हैं। हम कभी तम तनाव कम करने की कोई बात ही नहीं होती है।
तनाव कम करने की बात नहीं। धन्यवाद अतुल। आज का ये interview यहीं समाप्त होता है। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।